चलिए दोस्त, सबसे पहले बात करते हैं AARTI NEWS के मनीष मिश्रा पे लगे ऐसे आरोप के बारे में जिसको सुन के आप एकदम हैरान हो जाओगे। हमेशा आप इसके वीडियो में देखते ही होंगे किस तरीके से लॉलीपॉप मैडम लॉलीपॉप मैडम करता रहता है और कहता है इसके वजह से डिप्रेशन में चले गए। फाइनली लॉलीपॉप मैडम आके क्या कहा आप खुद सुन लो।
लेकिन बहुत ही गंदा इंसान है वो, बहुत ज़्यादा गंदा इंसान है, एक नंबर के हरामी इंसान है वो।
क्या झांसा दिए थे आप?
झांसा झांसा ये दिया था कि ये कर देंगे।
इतना ही नहीं, इस लड़की ने और गंभीर आरोप लगाते हुए मनीष मिश्रा जो AARTI NEWS चलाते हैं उसके बारे में बोला कि ये 50 साल का बुढ़ा व्यक्ति जिसको हम बड़े पापा कहते हैं वो इंसान मेरे साथ बहुत ज़्यादा गलत करने का कोशिश कर रहा था, इसका नियत बहुत ज़्यादा गंदा है और ये तो एक बार हमको जान से भी मारने का कोशिश कर दिया था और उस समय इसकी इस तरीके से हालत हो गई थी। मतलब लिटरली ये लड़की नाबालिग है और इस तरीके से करना सही में बहुत बुरा है, लड़की के साथ तो ऐसा नहीं करना चाहिए। खैर आपको क्या लगता है ये लड़की झूठ बोल रही है, सही बोल रही है, मनीष मिश्रा सही है गलत है, आप नीचे कमेंट करके जरूर बताना। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं और आपको एक बहुत ही बुरा बैड न्यूज देते हैं जिसको सुनने के बाद आपका पूरा मूड खराब हो जाएगा, जिस तरीके से मेरा मूड खराब हुआ। बिग बॉस से कौन बाहर गया कौन नहीं गया उससे हमको कोई मतलब नहीं था, लेकिन यार बहुत ज्यादा दुख हुआ जब शिवानी सिंह को बाहर निकाल दिया बिग बॉस से।
हम लोग जीते शिवानी क्या परेशान हो? अरे आप ना
खैर कोई ना, उत्तर प्रदेश की बेटी शिवानी कुमारी ने बहुत अच्छे तरीके से खेला। देखो हम तो बिग बॉस शिवानी कुमारी के लिए ही देख रहे थे। आपका फेवरेट कंटेस्टेंट कौन है बिग बॉस में नीचे कमेंट करके जरूर बताना। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Khesari lal yadav के गाने के भयंकर वाले रिकॉर्ड के बारे में। गाना आते ही काफी सारा रिकॉर्ड बना दिया जिसके बारे में हम आपको बताते हैं एक एक करके। और सबसे पहला रिकॉर्ड ये है कि भोजपुरी का सबसे बड़ा बोलबम गाना, मतलब पैसा में ये यही गाना है जो आज Khesari lal yadav ने लॉन्च किया है। दूसरे नंबर पे आपको बता दें, जैसे ही बोलबम का गाना आया यूट्यूब ने खुद कहा जहां पना तुसी ग्रेट हो, और उनको यहां ले आके नंबर एक पे बैठा दिया। तीसरा गाने का रिस्पॉन्स बहुत ही ज्यादा तगड़ा है और आप देख सकते हैं इतना जल्दी इतना सारा व्यूज आ गया। खैर मतलब साफ है, आते चक्का जाम कर दिए Khesari lal yadav. इस पे डिटेल में रिव्यू बनाया है, लेकिन हाँ अभी नहीं जाओगे देखने, इस वीडियो के बाद जाना देखने, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिए और लास्ट के एंड स्क्रीन में भी लगा देंगे। <laughs> चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं फिर से Khesari lal yadav के बारे में ही। अब इतना ज्यादा डंका बज रहा है तो ये बात भी आप जान लीजिए, पवन सिंह के पर्सनल वाले म्यूजिक डायरेक्टर जो प्रियांशु सिंह हैं वो Khesari lal yadav के गाने पे एकदम rare of the rarest case में शायद ही कभी रील बनाया होगा, लेकिन Khesari lal yadav का डंका इतना ज्यादा अभी बज रहा है भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में कि इनसे भी नहीं रहा गया। और पेश है आपके सामने प्रियांशु सिंह का रील। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं विवेक सिंह के बारे में। सब लोग तो यही जान रहे हैं कि अब Khesari lal yadav के मैनेजर जो हैं वो विवेक सिंह नहीं हैं। और क्या ये बात झूठ है? क्या बस दिखावटी के लिए Khesari lal yadav जो है वो विवेक सिंह को बाहर निकाले हैं ताकि इनका ग्लोबल से मैनेज हो जाए? देखो हुआ क्या, हम आपको बताते हैं। अब ये वीडियो नया है पुराना है इसका पुष्टि तो हम नहीं करते हैं, लेकिन कल से ये वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें आप साफ देख सकते हैं कि सब लोग मिलकर Khesari lal yadav के साथ रील बना रहे हैं और इसमें पीछे एक व्यक्ति है जिसको धक्का मार के आगे लाने का कोशिश किया जा रहा है और बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि अरे ये तो विवेक सिंह है और ये क्या Khesari lal yadav का खोपड़ी लगा के एग्रीमेंट से निकलने का था क्या? खैर आपको क्या लगता है Khesari lal yadav ने दिमाग लगाया है या फिर सच में निकाल दिया है, ये जरूर बताना नीचे कमेंट में। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिहार में ऐसे शिक्षा व्यवस्था के बारे में जिसको देखने के बाद अमेरिका, जापान, रूस, चाइना सब एकदम हैरान हो गया कि भाई साहब ये टेक्नोलॉजी कहां से आया, इस तरीके से तो कोई बच्चा फेल ही नहीं होगा। बताइए हम लोग एग्जाम ले ले कितना बच्चा को फेल करा देते हैं। ये कहानी जो है वो छपरा के प्रभुनाथ महाविद्यालय का है, जिसमें बीए पार्ट वन का परीक्षा हो रहा था। परीक्षा में बच्चे लोगों को आके परीक्षा देना था, लेकिन स्टूडेंट जब आए तो देखे कि जा क्लासरूम में तो बैठने का व्यवस्था नहीं है, इतना आराम से पंडाल में बैठ के हम लोग एग्जाम दे सकते हैं। और जिस बच्चा को जैसे मन किया, जिस दोस्त के सामने मन किया, उस तरीके से बैठ के मस्त एग्जाम दिया बिना किसी टेंशन का। इतना ही नहीं, गर्मी बहुत था तो सब जामा पैंट खोल के आराम से एकदम चड्डी में एग्जाम दिया है सब। देखिए दोस्तों इस वीडियो को शेयर मत कीजिएगा, नहीं तो ये टेक्नोलॉजी अगर अमेरिका वाले के पास चल जाएगा तो वहां का सारा बच्चा पढ़ लिख के साइंटिस्ट नहीं बन जाएगा। चलिए बिहार को तो आपने देख लिया, अब राजस्थान को दिखाते हैं। राजस्थान के विधानसभा में एक कार्यक्रम को आयोजित किया गया था जिसका नाम था युवा सांसद कार्यक्रम, जिसमें दिव्या शर्मा ने इस तरीके से बोला कि सुनने वाले का रोंगटा खड़ा हो गया और सोशल मीडिया पर तगड़े तरीके से वायरल हैं।
अर्जुन को श्रेष्ठ साबित करने के लिए हर युग में एकलव्य का अंगूठा कटाया गया है। अंगूठे तो आज भी कट रहे हैं और अब द्रोणाचार्यों ने दुर्बलता को कानून बना दिया है।
नहीं नहीं दोस्त, बिहार में भी युवाओं को इस तरीके से प्रैक्टिस कराना चाहिए और उनको भी भविष्य में राजनेता बनाना चाहिए ताकि बिहार का तगड़े तरीके से विकास हो सके। नहीं तो ये बुढ़ा सब जातिवाद और फालतू फालतू कानून लाके पूरे बिहार को बर्बाद करके गर्त में भेजने का फुल तैयारी कर रहा है। इसलिए युवाओं को मौका मिलना चाहिए और यंग ब्लड को न्यू जोश के साथ बिहार का कमान संभालने के लिए देना चाहिए। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Khan Sir के बारे में। Khan Sir ने भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ा अपना एक ऐसा एक्सपीरियंस शेयर किया जिसको सुनने के बाद हर एक अर्बन बिहारी और जितने लोग बाहर भीतर घूमते हैं, बड़े-बड़े कंपनियों में काम करते हैं, उन लोगों को शर्म से आंख झुक जाएगा कि ये भोजपुरी के सुपरस्टार हमारे भोजपुरी को कहां ला के रख दिए हैं।
हम कहें कि सर हमारे यहाँ भी फिल्म इंडस्ट्री डेवलप कर रहा है, भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री, तो हमको देख के मुस्कुराने लगे और हमको एक बात बोले ना, बहुत तकलीफ हुआ सुन के।
कहें कि भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री एक बड़े लेवल का ऑर्केस्ट्रा है।
खैर कुछ फलाने जी के फैंस को बुरा तो लगा होगा, लेकिन जितने भी पढ़े लिखे समझदार और बड़े बड़े लेवल पे बिहारी हैं उनको पता है कि भोजपुरी से कैसे उनको फिल्म इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, उनको कैसे शर्मसार होना पड़ता है। खैर आप लोग टेंशन मत लीजिए, बहुत जल्द फिल्म का जो है वो कायापलट होने वाला है, क्योंकि सरकार ने बहुत तगड़ा नियम लाया है और अब फिल्म को सब्सिडी मिलेगा तो हर एक गरीब बच्चा, हर एक टैलेंटेड लोगों को मौका मिलेगा और वो लोग भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में बहुत अच्छा करेंगे। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं रवि किशन के बारे में। भाई साहब पुराने सुपरस्टारों ने पूरा कमान संभालने का कोशिश कर रहे हैं भोजपुरी का, और फाइनली रवि किशन ने प्राइवेट बिल में इस बात को पेश किया कि आप लोग प्लीज भोजपुरी को भी आठवीं अनुसूची में शामिल कर लीजिए, क्योंकि ये भोजपुरी भाषा जो है वो बहुत ज़्यादा समृद्ध भाषा है और उसको इंडिया के अलावा और सारे देश में भी बोला जाता है। और रहा बात गाने में अश्लीलता का, तो अश्लीलता ही सिर्फ और गंदा गाना ही सिर्फ ये पैरामीटर नहीं हो सकता है कि भोजपुरी जो है वो खराब भाषा है। इसलिए प्लीज़ आप लोग जो है वो आठवीं अनुसूची में इस भाषा को डाल दीजिए और ये सच में बहुत अच्छा चीज़ है। और चलो कोई तो कोई तो इस कदम को आगे लेके गया और ये रवि किशन ने बहुत अच्छा काम किया है। लिटरली अब भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को इन लोगों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आइए और कमाल संभालिए, डूबते हुए नैया को बचा लीजिए आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पवन सिंह के बारे में। बताइए दुनिया कहाँ बोल बम के फेर में लगा हुआ है, सब लोग बोल बम भक्तिमय में डूबे हुए हैं और इधर पवन सिंह कह रहा है कि ना हम सबसे अलग करेंगे, और पवन सिंह पूरे मजे में हैं, एकदम दुआरिये पे बैठ के गाने का शूटिंग कर रहे हैं। खैर बात करें बोलबम का अपडेट तो पता नहीं वो कब आएगा नहीं आएगा, लेकिन लोकगीत का भरपूर अपडेट दे रहे हैं। और एक और फोटो जो है वो लीक हो गया है और ये लीक फोटो में आप साफ देख सकते हैं कि आदिशक्ति फिल्म्स के ओनर मनोज मिश्रा के साथ बैठे हुए हैं और लगता है आदिशक्ति फिल्म से भी बड़ा कमाल का आने वाला है। लेकिन प्रश्नवाचक चिन्ह यहां जाके उठ जाता है कि बोलबमे में पटकिहान की सावन बाद आई, अब भगवान ही जाने। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्राइड ऑफ बिहार मिथिला की बेटी मैथिली ठाकुर के बारे में। भाई साहब कितना प्यारा गाती है यार ये।
तुम उठो सिया श्रृंगार करो, अब धनुष राम ने तोड़ा है।
अरे भैया वो तो अच्छा हुआ मैथिली ठाकुर को मोदी जी ने अवार्ड दिया है। मैथिली ठाकुर ने अपने नाम को इतना बड़ा कर लिया है कि अब कोई फर्क नहीं पड़ता है, वरना व्यूज से जो भोजपुरी सुपरस्टार सर्टिफिकेट बांटते हैं वो तो मैथिली ठाकुर को कह रहे होते।
ना खत्म हो गया है।
चलिए दोस्तों अब दिखाते हैं आपको आज का सबसे तगड़ा वायरल वीडियो। अरे चैन से सोना है तो छत्तीसगढ़िया चना तो खाना पड़ेगा ना
फाड़ना चाहते हैं, तरक्की का झंडा गाड़ना चाहते हैं और अपने रुतबे का रौब झाड़ना चाहते हैं तो खाइए छत्तीसगढ़ी चना।
भाई, आराम से। खैर यहां तक वीडियो को देख लिए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा।